हेलो गुद मॉर्निंग एवरिवान कैसे हैं आप सब लोग यह देखें जी यहां पर मैं बाहिर आई हूं सबह साड़े छे बज़े का टाइम है और बस बहुत ही ब्यूटिफुल सी यह मॉर्निंग है और देखें यहां से सुरच बस तलू होने ही वाला है और मैंने क्लिप ले लिया और यहां पिजान नओजि किछन में आ चुकी है बच्वेश्चिंक की लिए भी स्नक्स बनाने के लिए प्ड़ो यह इसकी है और यह बच्वेश्चों के लिए काफी हल्दी उस लिए क्शुपले निच्वे अर्छ पर आपने की यहां चौकला को हैं सही तरह से चिकन है अंदर से सारा न और यहां पर यह रहा हैं और साथ में मैं जी अभी दूड़ेट कर दूँगी और यह देखें इस बागे टाइम अगर बच्चों का नाश्ता करने को दिल ना करें तो फिर इनको मैं यह देती हूं यह भी होल ग्रेन है और अच्छा र और आप सब को हेलो गोल रहे हैं यह देखिए जा इनकी शरारते भी साथ शुरू है और साथ नाशता भी शुरू है यहां पे इनके मैंने लाइंज रूप कर दी हैं और यह विस्किट रखेंसाथ और यहां पे जी आज इनका आज को मैं स्कूल में इन लोगों की आज पज पार्टी यहां पार्टी यहां इन्होंने अपना एक कड्लिंग टॉय भी साथ लेकर जाना है और यह भी रेडी हैं स्कूल जाने के लिए यहां बहुत बाग हो रही है स्कूल के लिए जा रहे हैं यह देखिए गाईज यह नैना है और नैना काफी बिमार है दो तीन दिन से तो मैंडिसन वैसे तो मैंने इसको स्टार्ट करवाई थी लेकिन कोई फरक नहीं पड़ रहा इसको इस वज़ा से मैं आज इसको लेकर जा रही हूं चेक अप के लिए हम जा रहे हैं अभी चेक अप करवाने के लिए नैना का भी मैं साथ लेकर जा रही हैं हएँ आज गाईज अभी हम मैडिसन लेकर वापिस आगे हैं ये देखिए अर ये नैना के मैडिसन है ये देखिए ये तहां पे देखें गाईज ये ग्रेफ्रूट का ट्री है ये देखिए ये बिलकुल हमारे घर के पास लगा हुआ है है और यह बहुत प्यारा लगता है यह देखें कितना खुबसूरत है यह देखें और इसके उपर काफी ग्रेफ्रूट्स लगें है एक यह है यह थोड़े से और बड़े होंगे ना अभी तो कुछ छोटे हैं तो फिर इनका पोस्ट माटम करके दिखाऊंगी मैं आपको और यहां यहां आको दिखाती हूँ यह देखिए यह देखिए और कुछ जुपर लगे हमें। तो देखिए आपको नजर आ रहरा हम यह देखिए यह देखिए यह देखिए क।ामिनdepth की बढ़े होंगे ना थो प्र इंको काट के आप उनके साथ मैं शेर करूंगी अच्छा जी ये सामने जो द्रख्त मैंने आपको दिखाया ये ग्रेफ्रूट का द्रख्त है ये फिर जो आपको नजर आ रहा है ये लोकाट का द्रख्त है और ये सामने जो पोदा है ये अनार का पोदा लगा हुआ है और इसका मुझे नहीं पता ये किस चीज का है और ये देखें ये सामने एक दरखता है इस पे सेव लगते हैं और इस साल इस पे सेव लगे हैं और हमने काफी तोड़के खाए हैं और इतने मीठे इतने मज़े के थे और वो सामने जो आपको छोटा सा पोदा नज़र आ रहा है ना उस पे खटियां लगी हुई है जैसे वो नहीं होते हैं जैसे ओर इंच छोटे छोटे जैसे होते हैं बिल्कुल वैसाई टेस्ट होता है इनका अभी भी इसके उपर लगे हैं लेकिन वो थोड़े से अभी ग्रीन कलर के हैं तो सर्दियों में यह अपना कलर चेंज करते हैं तो ऐसे हमारा जो बी-सी-एच है फुल आफ फूर्ट्स है और ब्लेसिंग है यहां पर काफी फूर्ट्स के हवाले से और देखें एक यह भी कुछ लगा हुआ है इसका भी मुझे पता नहीं है देखें खुदा की कुदरत कोई पता नहीं है इसके उपर कोई कुछ नहीं है और यह उपर कोई फूर्ट्स हा लगा हुआ है यह देखें यह देखिए जी चारो तरफ द्रखती द्रखते हैं बाक क्रिस्चन हॉस्पिटल बहुत ही खुबसूरे जगा है किसी दिन मैं आपको यह बाहिर से सारा विजिट करवाऊंगी और ब्लेसिंग है हमारे लिए हम यहां पे रहते हैं हर तरह की फैसिलिटी हमें मिली हुई है यानि के पानी, गैस, बिजली, अच्छे घर तो हम इसके लिए खुदा के नहाई शुकर गुजार है हाजी गाइस, भी मैं किचन में आई हूँ और आज की सबजी त्यार करने लगी हूँ यह विए नहीं देखिए, इसके प्यार बनानी है मैंने यह ली नहीं को शुला से ऑलु सह, जांग है मिर्च, यह इसको पोड़ा सा ओंब मिन के लिए ना करका लोगी कि उपर छार हाट, के लिए ना बॉइल कर लूँगी मैं इसकी बनाएंगे हम प्यूरी इसको बाद में थोड़ा सा ग्राइंडर में ग्राइंड करूंगी इसलिए इनको पकने के लिए मैंने रख छोड़ा हैं अभी यह मिक्स वेजटेबल हैं यह गोबी है यह गाजर को मैंने काट लिया और य अब अच्छे से मैं वाष्ट कर लूँगी अब अच्छे से में वाश कर लूँगी यह ए एक एफ झालूब झालूब तो झालूब तो यह देखिए जी इच्छे से बॉइल हो रहा है बस दो से तीन मिंट के लिए इसको मैंने बॉइल करना है यह देखिए जी आज काईना के स्कूल में मीना बजार था और वहां से यह एक यह पींटिंग लेके आई है कुछ अपनी पॉनिया लेके आई है यह देखिए और यह कैच्छर है यह अच्छ काईना अपने स्कूल से मीना बजार से खरीद के लाई है देखिए यह पेंटिंग कितनी प्यारी है अब बजाए यह देखिए यह देखिए अनदर एट किया है मैंने पटैटोस यह जैसे हैं किसे फ्राई हो जाएंगे इसमे मैं गोभी डालके फ्राइए और शाब कहरें इसको दो तीज मिंट के लिए फ्राइए निकाल दूंगी बजाएं यह प्राइओ नियुटए अब एसको बस एक जोमेंट के लिए मैं और रिए जाये करूंगी जिए मैं बोइल कि ती ना यहा तो मैं प्लेंड करने लगी हूं और इसे मेरे 1 बूवह जाया था यह दखे अंगी जेशी जाएं यह एक न जी ब्लेंड हो चुकी है वी इसको आम साइड को आपाँ क्याज एट करेंगे अच्छे से ब्राउन करेंगे अच्छे से ब्राउन हो गया ब्राउन और इसके अंदर भी हम अद्रक चॉप क्यों डालेंगे अधिन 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 थरी मिर्श एट करऊंगे अधिन इसको हल्का सा फ्राई करूंगी यह देखें जी यह लाल मिर्च दन्या पाउडर हल्दी और नमक एट करेंगे अच्छे से थोड़ा सा पका देंगे अजिए जब यह प्यूरी मैंने प्यार किया यह इसमें आगवरी के यह इसको वुआ है आपो घुब लिए आपने बस्योंदी जओर बश्क चॉए वाह जाए पानी आइट कर दिए, मैं लिटेजन स्प्राई कीन की वो इसमें आइट कर दोंगी इसमें फोड़ी देर के लिए मैं पकने दोंगी, इसमें तोड़ा सा पानी दाल दोंगी यह कैपसी कम मठर डालेंगे, फिर इसको मैं हलकी आँच पर रख दूँगी पकने के लिए आँच बिल्कुल हलकी कर दूँगी और यह फिर पकते रहेंगे तकरीबन 15-20 मिन के लिए देखे जी, सब्जी बिल्कुल त्यार हो चुकी है और इसमें अभी मैं डालूँगी धनिया और जरम मसाला एट करूँगी और पसूरी मेथी पर बनाइदरा जल दी हां सब्सक्राइब कर दिया और इसमें मैंने कुसूरी मेथी आड़ कर दिया और साथ में मैंने अगरम मसाला आड़ करूंगे यह रिखें यह हमारी सब्सक्राइब कर देखें जबरदस्त लग रही है यह देखें आज का विलॉग होफुली आप लोंको पसंद आया होगा और आज जो मैंने सब्सक्राइब के साथ शेयर की है तो प्लीज अपने घुरों में जूरू ट्राइब कीजिएगा यह बहुत ही जबरदस्त रेस्पी है और इसके लावा बस अभी आज के सारे काम तक्रीबन खतम हो चुके हैं और अभी मैंने सकिन डॉक्टर के पास जाना है क्योंकि यह देखें मेरे फेस्बे काफी एक नहीं हो रही है तो मेरे ख्याल में बहतर लगा मुझे के मैं सकिन स्पेशलिस्ट को ही चेक क करने और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने तिल देन बाए टेक क्यार